हेलो, हाय, नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे और सर्दी में अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ कुछ Kitchen आइटम्स की जो मैंने रिसेंटली परचेज़ की हैं और मैं उन्हें यूज़ कर रही हूँ। बड़े दिनों से मन था कि मैं ये चीज़ें लूँ और इनकी ज़रूरत भी थी, बट होता है ना अपना बजट देख के लेना पड़ता है, तो ऐसे ही धीरे धीरे परचेज़ करके मैंने सोचा कि जब चार पांच आइटम्स हो जाएंगी तो आपके साथ शेयर करूँगी अपना एक्सपीरियंस।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला प्रोडक्ट जो है वो Meesho से है। ये एक स्टेनलेस स्टील स्टीमर है और ये Meesho पे अभी 305 का दिखा रहा था रेट, पर ये 280 तक पड़ जाएगा। पैकेजिंग अच्छी आई है और साथ में ये चार हुक्स आई हैं, तो एक मिडल में लगेगी इसको उठाने के लिए और तीन इसके बॉटम में लगने वाली है, तो इससे क्या होगा, थोड़ी सी इसको हाइट प्रोवाइड हो जाएगी। तो इस तरह इसको असेंबल करना भी इजी है, तो इतनी हाइट इसको मिल जाती है। तो कोई भी बर्तन जो भी इसके साइज़ के अकॉर्डिंग आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये प्रोडक्ट और ये हर घर में होना भी चाहिए, क्योंकि कई बार बॉईल करनी होती हैं वेजिटेबल्स, तो बॉईल करने से क्या हो जाता है, उनके जो पोषक तत्व होते हैं वो पानी में डिज़ोल्व हो जाते हैं। इससे अच्छा है कि उन्हें स्टीम किया जाए, तो इसलिए मैंने ये लिया और इसे ईज़िली बाहर भी निकाला जा सकता है। किसी भी फोक की हेल्प से आप इसको बाहर निकाल सकते हैं। और अगर बड़ी चीज़ें बॉईल करनी है तो प्लेट थोड़ा खुल जाती है, आप बड़ा बर्तन यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे दो तीन महीने से यूज़ कर रही हूँ and I am loving it. तो चलिए बढ़ते हैं दूसरे प्रोडक्ट की तरफ, जो कि है एक Appe Maker. तो इसकी पैकेजिंग में मुझे एक स्क्रब मिला हुआ है और एक वुडन पतरा मिला हुआ है और साथ में लिड की एसेसरीज़ हैं। तो ये एल्यूमिनियम का बना हुआ है, नॉन स्टिक है और बहुत ही लाइट वेट है। इसमें ट्वेल्व कैविटीज़ मिल जाती हैं। ये वाला प्रोडक्ट मैंने amazon से परचेज़ किया है और इसकी कॉस्ट है थ्री ट्वेंटी वन रुपीज़। अब आता है टाइम इसको टेस्ट करने का। सबसे पहले इसको अच्छे से ऑयल करना है। एक्चुअल में इनमें थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालना चाहिए था, मैंने नहीं डाला। पर चलिए बढ़ते हैं आगे, पकाते हैं इसको। क्योंकि ये लाइट वेट है तो ये जल्दी से गर्म हो जाता है और जो नीचे की लेयर होती है ना इनकी, वो जलने लग जाती है। उसकी वजह से ये यूनिफॉर्मली कुक ही नहीं हो पाते हैं। तो मैंने जो फर्स्ट बैच है उसको निकालने की कोशिश की तो देखा नीचे से जल गया है, बट वैसे कच्चा है। ये सब कुछ देख के मुझे लगा मैंने पैसे बर्बाद कर दिए, पर बाद में मुझे एक आइडिया आया। मैंने नीचे तवा रख दिया और उसके ऊपर इसको रखा तो ये अच्छे से पकने शुरू हो गए। जो हीट है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट होने लगी और इस वुडन पतरा से इन्हें पलटा जा सकता है ताकि ये नॉन स्टिक जो कोटिंग है वो ख़राब ना हो। तो ये अच्छे से बन गए हैं। एक्चुअली मुझे इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि वृषि को लंच पैक करते हैं ना, तो ये भी एक दो डाल देते हैं तो वैरायटी सी हो जाती है बच्चों के लिए। और रिद्धि को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट से होते हैं।
तो चलिए नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं और ये है एक स्टेनलेस स्टील डोर हुक है। इस तरह की पांच हुक्स हैं इसमें और ये मैंने डोर के लिए नहीं लिया था, ये मैंने लिया है अपने किचन के लिए। तो कोई भी ड्रिलिंग वगैरह नहीं करनी पड़ती है, आसानी से एकदम फिक्स हो गया है। मैंने इसे अमेज़ोन से ख़रीदा है और ये 250 के अराउंड पड़ा है। एक्चुअल में क्या है ना, इसको आप अलग अलग तरह से यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे इसकी ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि जो मैंने चकला बेलन के लिए होल्डर लिया था ना, वो अलग से स्पेस लेता था। तो यहाँ मैंने आटा भी रखा हुआ है, तो मैंने सोचा इसे भी यहीं रखूँगी तो थोड़ा स्पेस भी बच जाएगा बाहर का। तो ये काफ़ी मज़बूत है और स्पेस सेविंग भी है और ड्रिलिंग भी नहीं होती है, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रोडक्ट की, जो कि है एक stainless steel corner shelf rack, जो कि मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की है। इसका प्राइस 569 है, जो कि थोड़ा सा महंगा लगा मुझे क्योंकि सस्ते में भी मिल जाती हैं, बट हाँ इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, ये बहुत ज़्यादा मज़बूत है। तो ये एक कॉर्नर रैक है, किसी भी कॉर्नर में आप इसे रख सकते हैं किचन में। इवन आप इसको अपने कैबिनेट्स में रख सकते हैं, उसके ऊपर प्लेट्स वगैरह प्लेस कर सकते हैं। तो इस तरह की है ये, काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैंने फ्रेंड्स इसे रिटर्न कर दिया था क्योंकि मेरे किचन में वैसे भी अवन रैक रखी हुई है, तो उसके लिए स्पेस नहीं था इसीलिए, बट अगर आपको चाहिए तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है एक ग्लास water bottle. इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छे से की हुई थी, तभी तो ये मेरे पास बिना किसी तोड़ फोड़ के पहुँच चुका है। तो ये मैंने flipkart से ऑर्डर किया है और इसकी कैपेसिटी 1.3 लीटर बताई गई है और इसका प्राइस है थ्री थर्टीन रुपीज़। काफ़ी मज़बूत है बॉटल और इसका हैंडल भी ग्लास का बना हुआ है। जो इसकी कैप है वो प्लास्टिक की है, इस तरह का इसका पैटर्न बनाया गया है। तो इसको इस डायरेक्शन में रखते हैं तो यहाँ से पानी निकाला जा सकता है। अगर इसको घुमा के दूसरी साइड को कर देंगे तो पानी आना बंद हो जाएगा। तो इस तरह इसे काम करना चाहिए। अब देखते हैं एक्चुअल में ऐसा होता भी है कि नहीं। तो मैंने इसे पानी से भर दिया है और मैंने इस डायरेक्शन में रखा है जहाँ से पानी निकलता है, तो अच्छा निकल रहा है। बट हाँ, एकदम आप इसको टेढ़ा कर देंगे ना, पानी पानी नीचे गिर जाता है। अब मैंने इसका डायरेक्शन चेंज कर दी है, तब भी इसमें से पानी निकलता है थोड़ा थोड़ा। तो ये इसमें एक प्रॉब्लम है। सेकंड है कि ग्लास का है तो बहुत केयरफुली आपको इसको हैंडल करना पड़ेगा। नंबर थर्ड है कि इसकी कैपेसिटी 1.3 लीटर नहीं है, इसकी है 1 लीटर के अराउंड और उससे थोड़ी सी कम। मुझे ये इसलिए चाहिए था क्योंकि सर्दियों में पानी गर्म करते हैं तो गर्म पानी को फिर प्लास्टिक की बॉटल में नहीं डाला जा सकता ना, तो इसमें डाल के सर्व कर सकते हैं इसीलिए। तो नेक्स्ट प्रोडक्ट जो है वो है एक बॉटल अगेन पानी रखने के लिए। सर्दियों में स्पेशली पानी ठंडा हो जाता है, तो इसीलिए मैंने ये इंसुलेटेड water bottle ली है ऋषि के लिए, स्कूल के लिए। तो ये 500 मिलीलीटर की है और ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ की है। इंसुलेटेड बॉटल्स वैसे ही महंगी आती हैं, बट ये थोड़ी सी ज़्यादा कॉस्टली है, सेवन थर्टी फाइव रुपीज़ की पड़ी है, बट इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। कॉपर कोटिंग होने की वजह से इसकी इंसुलेशन काफ़ी अच्छी है। ऋषि जब पहली बार इसको स्कूल से वापस लाई थी तो इसमें तब भी पानी गर्म था, तो यही है सर्दियों में बच्चे गर्म पानी पिएँ, इसीलिए मैंने ली।
अभी जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो भी अगेन ऋषि के लिए है, एक स्कूल के लिए Lunch Box. आजकल इस तरह के लंच बॉक्सेस काफ़ी यूज़ में हैं। तो इसकी लिड इस तरह से क्लोज़ होती है, उसकी वजह से एकदम इसके टाइट ग्रिप रहती है। लीकेज मैंने इसकी टेस्ट नहीं की है, बट काफ़ी टाइट है इसकी लिड। इसके ऊपर यहाँ स्पून्स वगैरह रखे हुए हैं, तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अलग से। तो ये चाइनीज़ प्रोडक्ट है, इसलिए इसके साथ में ये चॉपस्टिक्स भी आई हुई हैं। इसको ओपन करके देखते हैं, इसके अंदर एक स्टेनलेस स्टील की अलग से ये प्लेट है, इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए, ये डिटैच हो जाती है और ये दूसरा नीचे वाला प्लास्टिक का है। तो मुझे ये इसलिए पसंद आया था क्योंकि इसमें काफ़ी अलग-अलग चीज़ें डालने के लिए ऑप्शन है, छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स बने हुए हैं, तो बच्चों को इस तरह वैरायटी दी जा सकती है। पर इसके प्राइस को देखा जाए तो काफ़ी महंगा है, बट इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। सेकंड ड्रॉबैक ये है कि इसका साइज़ काफ़ी बड़ा है, तो अभी वृषि छोटी है और वैसे ही बैग उसका भरा हुआ होता है, तो ये एक एक्स्ट्रा बर्डन हो जाएगा। मे बी अगर थोड़ी बड़ी हो जाएगी तब इस तरह का टिफ़िन बॉक्स उसको दिया जा सकता है, बट अभी के लिए ये अप्रोप्रिएट नहीं है, तो इसे रिटर्न कर दिया गया है। नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ बढ़ते हैं और ये मैंने Meesho से लिया हुआ है, बहुत ही अच्छी पैकेजिंग में आया हुआ है। इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ग्लास की चीज़ें होती हैं, पैकेजिंग अच्छी ना हो तो टूटी फूटी मिलती हैं। तो इस तरह के ये स्क्वायर spice jars हैं, 330 एम एल इनकी कैपेसिटी है और 381 अभी का प्राइस है, बट जब मैंने लिए थे ये मैंने टू सिक्सटी फाइव रुपीज़ में लिए थे, 8 जार्स। इनकी कैपेसिटी 330 एम एल बताई गई है, बट मैंने ये 100 ग्राम का हल्दी का पैकेट डाला है तो ये आधे से थोड़ा सा ज़्यादा भर गया है, तो आप बोल सकते हैं इसमें 150 ग्राम तक ही स्पाइसेस आते हैं। तो इनके साइज़ के अकॉर्डिंग ही मसाले लिए जाने चाहिए क्योंकि फिर एक्स्ट्रा एक और बॉक्स रखना पड़ेगा मसाले रखने के लिए। तो इस तरह बहुत अच्छे लग रहे हैं, ट्रांसपेरेंट हैं और मसाले बहुत सुंदर दिख भी रहे हैं अंदर। तो मुझे ये इतने अच्छे लगे कि मैंने एक सेट और मंगवा दिया 8 जार्स का। तो आपको तो फ्रेंड्स पता ही है इंडियन Kitchen में कितने ज़्यादा मसाले होते हैं, तो मुझे और मंगवाना पड़ा। और उसमें मैंने वैसे वैसे मसाले रखे जो कम कम क्वांटिटी के होते हैं, जैसे कभी-कभी हम यूज़ करते हैं। इनसे पहले मैं प्लास्टिक कंटेनर्स यूज़ कर रही थी, अलग-अलग साइज़ के, शेप के थे मेरे पास। प्लास्टिक के कंटेनर्स में जब हल्दी डालते हैं ना तो वो पीले पड़ जाते हैं, इसीलिए मुझे लगा कि अब ग्लास जार्स लेने चाहिए और एक ही शेप के हो, साइज़ के हों। पर जो दूसरी बार आए हैं उनकी लिड ब्लू कलर की है, डार्क ब्लू, तो इतने से का ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, बट ऐसा होना नहीं चाहिए था जब स्पेसिफिकेशन में ब्लैक लिखा था।
ये जो आपने सारे प्रोडक्ट्स देखे ये मैंने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से ही ख़रीदे हुए हैं, सब अलग-अलग जगह से ख़रीदे हुए हैं क्योंकि कहीं इनका प्राइस ज़्यादा होता है, कहीं कम होता है, कहीं सेल चली होती है, तो इस तरह सब देखना पड़ता है कहाँ से सस्ता मिले। तो सस्ता तो मुझे मिल गया, बट ये होता है कि क्वालिटी किस तरह की आती है उसका थोड़ा डाउट रहता है। तो ऐसा है कि जब भी ख़रीदे रिटर्न हो पाएगा या नहीं हो पाएगा ये ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि कभी-कभी आजकल ऐसी चीज़ें आ जाती हैं जिनको रिटर्न भी नहीं कर सकते हैं।
मतलब रिप्लेसमेंट की ऑप्शन मिलती है बट रिटर्न की ऑप्शन नहीं मिलती है। तो कई बार चीज़ें नहीं चाहिए होती हैं और वो बाय मिस्टेक आ जाती हैं। ऐसे ऐसे बहुत सारे किस्से हो चुके हैं मेरे साथ, पर मैं आपके साथ शेयर नहीं करती हूँ, कभी करूँगी। एनीवेज आई होप आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। मैं आपसे मिलूँगी अपने अगले वीडियो में। Thank you for watching my videos. Bye bye and take care.